नमस्कार साथियों, आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जो कि पटवार और REET से संबंधित है। REET का सिलेबस का अभी इंतज़ार है और पटवार का जो सिलेबस है उसमें लैंग्वेज से संबंधित यानी कि भाषा से संबंधित 22 प्रश्न होंगे, जिसमें से 11 हिंदी के होंगे और 11 इंग्लिश के होंगे। 11 प्रश्न साथियों 22 नंबर के होंगे। तो उसमें समास बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि हर कंपटीशन EXAM में एक दो एक दो प्रश्न समास से संबंधित आते हैं। तो साथियों सबसे पहले हम चर्चा करते हैं समास पे। ये हमारा पहला लेसन है। हमारा ये उद्देश्य रहेगा कि आपके सभी 11 प्रश्न सही करवाने की कोशिश करेंगे हम। तो किसी भी भाषा को किसी भी भाषा को विस्तृत करने के लिए शब्द रचना आवश्यक होती है। जैसे कि जो हिंदी है उसमें शब्द रचना संधियों से की जाती है, समास से की जाती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। साथियों ये दो शब्दों से मिलकर बना है, सम प्लस आस। सम का अर्थ होता है पास पास, आस पास होता है, और ये देखिए ये जो सम का अर्थ होता है आसपास और आस का अर्थ होता है रखना। यानी कि जब हम दो पदों को, दो शब्दों को पास पास रखते हैं तो उसको हम समास कहते हैं। जैसे उदाहरण देखते हैं हम, बिसात खाना, बिसात के लिए खाना। उड़न तस्त्री, उड़ने वाली तस्त्री, जो है जो, यानी कि बहुव्रीहि समास है इसमें। तीसरा देखते हैं, कोर्ट कचहरी, कोर्ट के लिए <clears throat> कचहरी। चौथा देखते हैं, रेलगाड़ी, रेल पर चलने वाली गाड़ी। साथियों ये कई बार आ चुका है। तो जो भी उदाहरण हम आपको बता रहे हैं वो वही उदाहरण हैं जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। पांचवा देखते हैं, हवा महल, हवा के लिए महल। ऊँट गाड़ी, ऊँट की गाड़ी। बम की वर्षा, बम वर्षा। राशन कार्ड, राशन के लिए कार्ड। आगे देखते हैं नवा उदाहरण, उड़न दस्ता, उड़ने वाला दस्ता, इसमें बहुव्रीहि समास है। दसवां देखते हैं, ताजमहल, सुंदर महल, इसमें कर्मधारय समास है। कवि दरबार, कवियों के लिए दरबार, इसमें संप्रदान तत्पुरुष समास है। साथियों समास एनसीईआरटी के अंतर्गत चार प्रकार के होते हैं और जो हमारी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसमें जो नौ से बारह की जो बुक ऑथेंटिक दी गई है उसमें समासों को छह प्रकार का दिया गया है। ये कोई इशू नहीं है, आपसे समासों के प्रकार नहीं पूछे जाएंगे। तो हम यहाँ समासों को चार विभागों में विभक्त करके और उनको देखते हैं। तो पहला है अव्ययीभाव समास, पहला है अव्ययीभाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तीसरा है द्वंद्व समास, चौथा है बहुव्रीहि समास। साथियों, अव्ययीभाव समास में जो पद होता है पहला वो अवयव होता है और जो तत्पुरुष समास है ये दो प्रकार के होते हैं, कर्मधारय समास और द्विगुधारी द्विगु समास। जो अपनी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है उसमें इन दोनों समासों को अलग दिया गया है, यानी कि उसमें छह प्रकार का बताया गया है। तो इसी के अंतर्गत सबसे पहले हम देखते हैं अव्ययीभाव समास को। साथियों, अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं? जिस समास में पहला पद प्रधान हो, ये थोड़ा चेंज किया है मैंने, ये गलत लिख गया था, इसमें पहला पद आएगा। जिस समास में पहला पद प्रधान होता है और प्रथम पद अवयव या अविकारी हो शब्द होता है, उसकी भूमिका अदा करता है, उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। इसके उदाहरण देखते हैं। समास यानी कि खुद जो समास है उसमें कौन सा समास है, तो इसका शाब्दिक अर्थ मैंने बताया था पास रखा हुआ, तो समास में भी साथियों अव्ययीभाव समास है। दूसरा उदाहरण देखते हैं, समक्ष अक्षी के सामने, इसमें भी अव्ययीभाव समास है। तीसरा देखते हैं यथार्थ, अर्थ के अनुसार यानी यथा है जो अर्थ। चौथा देखते हैं यथा नियम, नियम के अनुसार। ये पहला नोट देखते हैं हम। जब कोई विशेषण क्रिया विशेषण की तरह कार्य करे तो वह अव्ययीभाव समास कहलाता है। यानी कि कोई ऐसा विशेषण जो क्रिया की विशेषता बताता हो तो उसमें अव्ययीभाव समास होता है। ये देखिए पहला उदाहरण, हर रोज यानी प्रत्येक रोज। दूसरा देखिए हर वर्ष यानी कि प्रत्येक वर्ष। तीसरा देखिए हर दिन यानी प्रत्येक दिन। चौथा देखिए हर साल यानी प्रत्येक साल। इन सब में अव्ययीभाव समास है। अगला देखते हैं, हर शब्द विशेषण है परंतु यहाँ इनके बारे में बताया गया कि हर शब्द विशेषण है परंतु यहाँ क्रिया विशेषण के रूप में कार्य कर रहा है, इसलिए यहाँ अव्ययीभाव समास है। दूसरा नोट देखते हैं, जिस समास में संज्ञा द्विरुक्ति के रूप में आती है वहाँ अव्ययीभाव समास होता है। उदाहरण देखते हैं, बीचों बीच, कहने का मतलब अगर संज्ञा अगर संज्ञा दोबारा आए, यानी कि बार बार वही शब्द रिपीट हो या कोई दूसरा शब्द जिसका कोई अर्थ ही ना निकले, तो उसमें अव्ययीभाव समास होता है। जैसे बीचों बीच, धड़ाधड़, हाथों हाथ, नस नस, दिनों दिन, बेवफा, वफा से रहित। <clears throat> बेवफा का अर्थ होता है वफा से रहित। तीसरा पॉइंट देखते हैं, जिन फारसी उर्दू शब्द, यानी कि जब फारसी उर्दू उपसर्ग शब्द के प्रारंभ में लग जाएं तो अव्ययीभाव समास होता है। उदाहरण के लिए बेशक, यहाँ पर साथियों जो ये बे है वो फारसी का उपसर्ग है। बाकायदा यानी कायदे के साथ, ये बा है जो फारसी का उपसर्ग है। खुद बाखुदा, खुदा के साथ, बेखुदा, खुदा से रहित, इन सब में अव्ययीभाव समास है। अगला देखते हैं, इनकी इन शब्दों में उपसर्ग या तो जोड़ने के संबंध में या फिर अलग होने के संबंध में आए, परंतु इस उपसर्ग ने क्रिया विशेषण का कार्य किया है, इसलिए अव्ययीभाव समास है। यानी कि ये जितने भी उपसर्ग हैं इन्होंने इनकी विशेषता बताई है कि शक यानी जो बे लगा दिया तो ये रहित हो गया, बेशक शक से रहित। चौथा नोट देखते हैं, जो फारसी भाषा का दर उपसर्ग है ये अगर शब्द के मध्य में आ जाए, मध्य में आता है तो अव्ययीभाव समास होता है, क्योंकि दर उपसर्ग पूर्व पद को क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त करता है। जैसे सीडी दर सीडी, साल दर साल। पांचवा पॉइंट देखते हैं, यदि दो सर्वनामों के मध्य निपात ही आ जाए तो निपात जो ही होता है अव्ययीभाव समास होता है। उदाहरण के लिए खुद ही खुद, आप ही आप, यहाँ पर देखिए जो ही है वो मध्य में आया है, ये देखिए ही, यहाँ पर भी देखिए इसमें ही।
अब छठा देखते हैं, जहाँ पर दूसरा पद निरर्थक हो, यानी कि उसका कोई अर्थ ना निकले, अव्ययीभाव समास होता है। उदाहरण के लिए दाल वाल रोटी सोटी। अब इसमें जो दूसरा पद है, दाल का तो अर्थ साथियों हम समझते हैं, लेकिन वाल का कोई अर्थ नहीं होता है। इसी प्रकार रोटी का अर्थ तो हम समझते हैं, लेकिन सोटी क्या होती है इसका कोई अर्थ नहीं होता है। तो ऐसे शब्द आ जाएं, दूसरा शब्द अगर ऐसा आ जाए जिसका कोई अर्थ ना निकले तो उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। अब साथियों हम चर्चा करते हैं तत्पुरुष समास के बारे में। जिस समास में उत्तर पद यानी कि दूसरा पद, जिस समास में उत्तर पद प्रधान और पहला पद गौण होता हो तो उसमें तत्पुरुष समास होता है। तत्पुरुष समास के दो भेद बताए गए हैं, कर्मधारय समास और द्विगु समास। तत्पुरुष में कर्ता और संबोधन को छोड़कर अन्य सभी का उपयोग किया जाता है, यानी कि जो हमारे कारक हैं उन कारकों में कर्ता कारक और संबोधन को अगर हम हटा दें तो जो हमारा तत्पुरुष समास है वो कितने प्रकार का हो जाएगा, छह प्रकार का। तो तत्पुरुष समास जो खुद है वो छह प्रकार का होता है। आगे इनको एक एक करके हम देखते हैं। ये देखिए, पहला कर्म तत्पुरुष समास। इस कारक में को विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, अर्थात को विभक्ति का लोप होता है। यानी कि अगर हम पद को विघृत करते हैं, विग्रह करते हैं, तो उसमें बीच में को विभक्ति आएगी। जैसे स्वर्ग प्राप्त, यानी कि स्वर्ग को प्राप्त। देखो साथियों यहाँ को आया है। शरणागत, शरण को गत, यहाँ पर भी को आया है। देशगत, देश को गत, यहाँ पर भी को आया है। विरह कट, विरह को कट। चित्त चोर, चित्त को चुराना। गगन चुंबी, गगन को चूमना। साथियों सभी में को आया है। तो यहाँ पर कर्म तत्पुरुष समास है। दूसरा देखते हैं करण तत्पुरुष समास। जिस समास में से विभक्ति का लोप हो वहाँ करण तत्पुरुष समास होता है। उदाहरण देखते हैं, गुण भरा, गुण से भरा। मन माना, मन से माना, सभी में से विभक्ति का लोप है साथियों। भक्ति वश, भक्ति से वश। दो गुना, दो से गुना। कपड़ छन, कपड़ से छन। दस्तकारी, दस्त से कारी।
इसमें दस्त से कार्य यानी कि जो हाथ होता है उससे उससे कार्य हैदराबाद, हैदर से आबाद। साथियों, ये हैदर ने आबाद कराया था हैदराबाद शब्द के अनुसार। नूर जहां, नूर से जहां, मद माता, मद से माता। साथियों, सभी में करण तत्पुरुष समास है। आगे देखते हैं तीसरा संप्रदान तत्पुरुष समास। जिस समास के लिए विभक्ति का लोप हो संप्रदान, किस कौन सी विभक्ति के लिए विभक्ति का लोप हो। ये देखिए साथियों, जिस समास में के लिए विभक्ति का लोप हो वहां पर, ये देखिए साथियों, के लिए विभक्ति का लोप हो वहां पर कौन सा समास होता है? संप्रदान समास होता है। उदाहरण देखते हैं, देशभक्ति, किसके लिए भक्ति? देश के लिए भक्ति। हवन कुंड, हवन के लिए कुंड, हवन का कुंड नहीं साथियों, हवन के लिए कुंड। कृष्णा अर्पण, कृष्णा के लिए अर्पण। मार्ग व्यय, मार्ग के लिए व्यय। अगला देखते हैं अधिकरण तत्पुरुष समास, जिसमें मैं या पर, कौन सी विभक्ति का साथियों? मैं विभक्ति या पर विभक्ति, जिनमें मैं या पर विभक्ति का लोप होता हो उनको कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, गृह प्रवेश, गृह यानी घर में प्रवेश। वचन चातुरी, वचन में चातुरी यानी जो चतुर वचन, जिसके वचन कैसे हों? चतुर हों। दानवीर, दान में वीर। ये देखिए साथियों, इसमें मैं विभक्ति आई है। निशाचर, निशा में चर, निशा मानी रात होती है और चर मानी चलने वाला, यानी कि जो रात में चलता हो, यानी कि चोर, निशाचर, सॉरी राक्षस, चोर नहीं राक्षस, यानी कि जो रात में चलता हो। वर्तमान में, वर्तमान में यह शब्द रूढ़ हो गया है, अर्थात यह योग रूढ़ शब्द है, इसलिए यह बहुव्रीहि समास हुआ। यानी कि अगर ऑप्शन में बहुव्रीहि समास हो और ऊपर निशाचर शब्द दिया गया हो और आपसे पूछा जाए कि ये कौन सा समास है, और उदाहरण में अगर आपको ऑप्शन में बहुव्रीहि समास मिल जाए तो पहले आपको बहुव्रीहि करना है, और अगर बहुव्रीहि नहीं मिले तो उसमें अधिकरण तत्पुरुष समास आएगा। इसी प्रकार आगे देखते हैं जलज, जल में जन्म यानी कमल, यानी कि जिसने जन्म कहाँ लिया हो? जल में। यह भी रोग योग रूढ़ हो गया है, क्योंकि जलज आते ही, जलज आते ही हम समझ जाते हैं कि ये कमल के लिए कह रहा है। तो इसमें भी अगर आपको ऑप्शन में बहुव्रीहि मिल जाए तो पहले उस ऑप्शन को राइट मानना होगा। आनंद मग्न, आनंद में मग्न। आगे देखते हैं पांचवा, संबंध तत्पुरुष समास। जिस समास में का, के और की, का, के, की विभक्ति का लोप होता हो, संबंध तत्पुरुष होता है। उदाहरण देखते हैं, भाई गुरु भाई, यानी गुरु से भाई, अपादान के लिए आया है ये तो। लखपति, लाख का पति। साथियों ये पहला जो पहला जो उदाहरण था हमारा, ये पहला जो उदाहरण था ये अपादान वाला है, ये इसका नहीं है। दूसरा देखते हैं, लखपति, लख का पति, ये इसमें संबंध तत्पुरुष है। हुकुम नाम, हुकुम का नाम, इसमें का विभक्ति आई है। लक्ष्मीपति, लक्ष्मी का पति। मृत्युदंड, मृत्यु का दंड। देवदास, देव का दास। ताजमहल, ताज का महल। आज्ञा अनुसार, आज्ञा के अनुसार। आगे देखते हैं साथियों, छठा अपादान तत्पुरुष। इसमें से विभक्ति का लोप होता है और वह अलग होने के संदर्भ में आता है, जोड़ने के संबंध में नहीं, अलग होने के संबंध में। उसमें अपादान तत्पुरुष होता है। इसमें करण जो वो होता है, देखो साथियों, इसमें भी से विभक्ति होती है, लेकिन करण जो तत्पुरुष होता है इसमें भी से विभक्ति होती है, लेकिन इसमें जोड़ने के संबंध में आता है, और जो अपादान तत्पुरुष है इसमें अलग होने के संबंध में आता है। देखते हैं, इसमें से विभक्ति का लोप होता है और वह अलग होने के संबंध में आता है, तो वह कौन सा समास होता है? अपादान तत्पुरुष समास। उदाहरण देखते हैं, गुणहीन, गुण से हीन, गुणों से क्या है वो हीन, अलग हो गए है ना, अलग होने के लिए। देश निकाला, देश से निकाला, देश से क्या कर दिया गया है? निकाल दिया गया है। रोग मुक्त यानी रोग से मुक्त, इसमें भी अलग होने के लिए आए। पथ भ्रष्ट यानी पथ से क्या हो गया है? भ्रष्ट। तो साथियों इसमें भी अपादान तत्पुरुष हुआ। एक बार हम सभी को रिपीट करते हैं साथियों। सबसे पहले हम देखते हैं परिभाषा समास की। शब्द रचना के अंतर्गत हम आज समास पढ़ रहे थे। सम का अर्थ होता है पास पास और आस का अर्थ होता है रखना, यानी कि जब दो पदों को पास पास रखा जाता है तो उसे क्या कहते हैं? समास कहते हैं। समास चार प्रकार के होते हैं।
माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में ये छह प्रकार के होते हैं, एनसीईआरटी में इनको चार माना गया है। तो ये चार प्रकार हैं: अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। पहला हमने अव्ययीभाव समास पर के बारे में पढ़ा था, जिसका प्रथम पद प्रधान होता है और अवयव भी होता है। प्रथम पद क्या होता है? अवयव होता है। उसमें क्या होता है? इसकी जो हमने विशेषताएं देखी थी वो ये थी कि जब विशेषण क्रिया विशेषण के तरह यूज में आए तो उसको उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। दूसरा, जिस समास में संज्ञा दुरुक्ति के रूप में काम आए, यानी कि संज्ञा का दोबारा यूज हो, बार बार यूज हो, तो उसको उसमें भी हम अव्ययीभाव समास पढ़ा था हमने। तीसरा हमने पढ़ा था कि फारसी और उर्दू के जो उपसर्ग से प्रारंभ होते हैं जो शब्द, जैसे बेशक, इनमें भी अव्ययीभाव समास होता है। चौथा हमने पढ़ा था कि दर फारसी का उपसर्ग जब बीच में आ जाए दो शब्दों के, उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। पांचवा हमने पढ़ा था कि दो सर्वनामों के बीच जब निपात ही आ जाए, ही निपात होता है साथियों, तो उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। छठा हमने पढ़ा था अव्ययीभाव समास का कि जहाँ दूसरा पद निरर्थक हो, जैसे रोटी सोटी, सोटी का कोई अर्थ नहीं होता, उसमें भी अव्ययीभाव समास होता है। फिर हमने साथियों पढ़ा था तत्पुरुष समास के बारे में, जिस समास में उत्तर पद यानी कि दूसरा पद प्रधान हो तो उसमें तत्पुरुष समास होता है। तत्पुरुष समास दो प्रकार के होते हैं, कर्मधारय समास और द्विगु समास। और एनसीईआरटी में तो ये दिया गया है, और अगर वैसे तत्पुरुष समास का माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के हिसाब से देखा जाए तो तत्पुरुष समास छह प्रकार के होते हैं, जिसमें कर्ता के वो कारक के सॉरी कर्म कारक के कर्ता को और संबोधन को छोड़ दिया गया है, और फिर छह प्रकार हैं: कर्ण तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष और अपादान तत्पुरुष। तो साथियों, इसी के साथ आज के वीडियो में हमने ये सारी बातें जानी। अब मैं आपको एक सवाल देता हूं जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। साथियों, आज का सवाल है, अहोरात्र में कौन सा समास है? साथियों, आपको बताना है अहोरात्र में कौन सा समास है। ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगले वीडियो में हम इसका आपको आंसर भी बताएंगे। साथियों, वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं और उसी के बगल में एक घंटी का चिन्ह दिया गया है साथियों, उसको दबाएं ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथियों, जय हिंद, जय भारत।